क्या खतरनाक कैदियों को योग सिखाया जा सकता है? क्या योग निद्रा के माध्यम से अपराधियों का हृदय परिवर्तन हो सकता है? स्वामी सत्यानन्द सरस्वती ने योग निद्रा का एक अनूठा प्रयोग अपराधी मनोवृत्ति वाले भयंकर कैदियों पर किया था, जिसके विषय में जानकर आपको आश्चर्य होगा। योग निद्रा का प्रारंभिक उद्देश्य है शरीर व मन की विश्रांति। इसके माध्यम से व्यक्ति केवल विश्राम ही नहीं करता, बल्कि उसके अंदर निर्माण एवं सुधार की क्रिया भी आरंभ हो जाती है। प्रत्येक अभ्यास के साथ व्यक्ति अपनी आदतों तथा संस्कारों को भस्म कर नई चेतना, नए विचारों को जन्म देता है। सन 1968 में जब स्वामी जी विदेश प्रवास पर थे तो उन्हें एक जेल में कैदियों को योग सिखाने के लिए आमंत्रित किया गया। जैसे ही उन्होंने बरामदे में कदम रखा, लगभग 600 कैदियों ने उन्हें चारों तरफ से घेर लिया। वे उन पर हंस रहे थे। कोई हूटिंग कर रहा था, कोई उनकी धोती खींच रहा था और एक ने तो उन्हें सिगरेट तक पीने को दी। उनके हृदय में एक संन्यासी के लिए भी आदर और सम्मान नहीं था। स्वामी जी ने समझ लिया कि इस स्थिति में उन्हें योग नहीं सिखाया जा सकता, कोई दूसरा ही विकल्प तलाशना होगा। स्वामी जी आगे बताते हैं, मैंने समझ लिया कि इस स्थिति में उन्हें मैं योग नहीं सिखा सकता, अतः मैंने योग निद्रा का प्रयोग करने का निश्चय किया। मैंने उनसे कहा कि वे सब सीधे शांत होकर लेट जाएं और अभ्यास के लिए तैयार हो जाएं, लेकिन वे स्थिर नहीं रह सके। वे लेटे हुए भी आपस में एक दूसरे को छेड़ते रहे, खींचातानी करते रहे, चिल्लाते और झगड़ते रहे तथा ऐसी अशांतिदायक स्थिति पैदा करते रहे कि मैं आधे घंटे तक केवल यही दोहराता रहा, कृपया शांत हो जाएं और आंखें बंद कर लें, कृपया शांत हो जाएं और आंखें बंद कर लें। मैं इंतज़ार करता रहा कि वे सब शांत हो जाएं, पर वे शांत नहीं हुए और मैं वापस अपने होटल में आ गया।
दूसरे दिन मैंने शिविर के निरीक्षक को फ़ोन करके कह दिया कि अब मैं नहीं आऊँगा, लेकिन निरीक्षक ने मुझसे विनयपूर्वक प्रार्थना करते हुए कहा, स्वामी जी आप अवश्य आएं, आपके आने का उन पर भारी असर हुआ है। जब से आप उन्हें छोड़कर गए हैं तब से वे शांत हैं और वे मुझसे अनुरोध कर रहे हैं कि स्वामी जी को फिर से बुलाओ। जब मैं दोबारा जेल पहुंचा तो वे सभी कैदी शांतिपूर्वक स्वयं लेटे हुए थे। जब मैंने उनसे कहा कि आप सब surya namaskara के अभ्यास के लिए तैयार हो जाएं, तो वे बोले, नहीं, हमें वही योग चाहिए जो आपने कल सिखाया था। मैंने लगातार छह दिनों तक योग निद्रा का अभ्यास कराया और उनके सिर से पैर तक, बाहर और भीतर शरीर के एक एक भाग में शांति की प्रेरणा भरते हुए उन्हें तनाव मुक्त रहने का ज्ञान कराया। प्रतिदिन की रिपोर्ट से पता चलता रहा कि वे सब कैदी शांत रहते थे और बहुत कम झगड़ते थे। सातवां दिन विदाई का दिन था। वहाँ सभी उपस्थित थे। जब मेरे बोलने का समय आया तो मैंने वह सिगरेट का पैकेट बाहर निकाला और उनसे कहा, प्रथम दिन आपने मुझे सिगरेट दी थी कि मैं इसे पीऊं, अब मैं इसे आपके साथ पीना चाहता हूं। मैंने जैसे ही वह सिगरेट का पैकेट अपनी जेब से बाहर निकाला, वह आदमी दौड़ता हुआ आया और मुझसे क्षमा मांगते हुए बोला, स्वामी जी मैं आपसे बार बार क्षमा चाहता हूँ, कृपया वह पैकेट मुझे वापस दे दीजिए। वे कैदी जो एक हफ्ते पहले किसी सन्यासी के प्रति सामान्य व्यवहार से भी अपरिचित थे, केवल योग निद्रा के प्रभाव से पूर्णतः बदल गए थे। इस परिवर्तन का रहस्य क्या है? धर्मोपदेश, डांट फटकार? नहीं, केवल तनावों से मुक्ति, शिथिलीकरण और मानसिक शांति ही इस परिवर्तन का रहस्य है।
जब कोई व्यक्ति तनाव में रहता है तो उसका व्यवहार अस्वाभाविक हो जाता है। वही व्यक्ति जब तनाव मुक्त स्थिति में रहता है तो उसका व्यवहार सामान्य हो जाता है। वह जानता है कि वास्तविकता क्या है, सत्य क्या है। उसे यह भी पता होता है कि किस प्रकार का व्यवहार करना है, क्योंकि सही आचरण के लिए सत्य का ज्ञान आवश्यक है और सत्य का ज्ञान तभी होता है जब व्यक्ति तनाव रहित हो।